हाय दोस्तों, आठ बज चुके हैं। जैसे कि आप सभी को पता है, हर शाम आठ बजे हम Indian army studio चैनल पर लाइव क्लास लेते हैं। आपके लिए आज बहुत ही बढ़िया खुशखबरी है, क्योंकि आपका एग्जाम जो है वो 28 जून को होगा, ठीक है। जैसे कि जबलपुर एआरओ की ओरिजिनल मतलब जो है एडमिट कार्ड दे दिया गया है। ये हमारे एडमिट कार्ड जिसे आप देख रहे हो भाई, ये हमारे एक बच्चे ने सेंड किया है, जिसका नाम आप देख ही सकते हो, सेमू मांझी ने सेंड किया। ये जबलपुर एआरओ का है। यहाँ पर डेट लिखा आ रहा है कि अट्ठाईस जून को होगा एग्ज़ाम, ठीक है। रिटर्न एग्ज़ाम जिन बच्चों का था ना छब्बीस अप्रैल का, उनका कैंसिल होके पक्का आपका 28 जून को ही एग्जाम हो गया। एडमिट कार्ड दे दिया गया है, आप बेफिक्र रहो, आप पढ़ाई शुरू करो। और मैथ का पीडीएफ भी हमने खरीद लिया है चेतक एकेडमी से अठारह हज़ार रुपये दे के, तो आप बच्चे जो लेना चाहते हो। और इंग्लिश वर्जन भी आएगा, को, कोई टेंशन नहीं है, तो इंग्लिश वाले भी आप पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। इंग्लिश वर्जन और हिंदी वर्जन दोनों आएगा, ऐसा नहीं कि गूगल ट्रांसलेटर से ट्रांसलेट किया होगा, एकदम टाइपिंग किया होगा। ओरिजिनल हिंदी वर्जन भी इंग्लिश वर्जन भी है, पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है। पहला जो इशू था भाई हिंदी वाले वर्जन में, वो अब इशू नहीं आएगा, एकदम आपको एक भी क्वेश्चन डाउट नहीं होगा। जैसे कि आप दिख रहे हो, पढ़ने में आपको बहुत ही मज़ा आएगा और एकदम हंड्रेड परसेंट पंद्रह में से पंद्रह मैथ आ जाएगा आपका यहाँ से। अगर आप ये पीडीएफ लेते हो तो बस इसका कीमत जो है लगभग हमने तय किया है कि बीस रुपये से ऊपर कोई भी जितना भी आपका लगता है दिल करे आप उतना पेमेंट कीजिए नीचे इस फ़ोन नंबर पे, और इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे आप मेरे को स्क्रीनशॉट भेज देना पेमेंट का, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है तो आप अपने दोस्त से भी कर सकते हो, ठीक है। और आपका एग्जाम जो है वो 28 जून को होगा, पक्का आप डिसीजन है, क्योंकि आपका एआरओ का जो है वो एडमिट कार्ड दे दिया गया है, आपको भी एडमिट कार्ड मिल जाएगा, मेल के द्वारा मैसेज मिल जाएगा, आप बेफिक्र रहो। तो 28 जून को एग्जाम आपका पक्का होगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम आज की वीडियो की और आज का वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है, क्योंकि आज हमने आपके लिए तीस क्वेश्चन का टेस्ट लिया है, जहां आपका पंद्रह जीके का होगा, पंद्रह जनरल साइंस का होगा। आप बस टेस्ट के ऊपर टेस्ट देते जाओ तो आपकी आपका एग्जाम में कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि निम्न में से कौन सा त्योहार के त्योहार और राज्य के अनुसार गलत है, ठीक है। आपको बताना है इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी जो बच्चे बोल रहे हैं उनका राइट आंसर होगा, ठीक है। पोंगल जो होता है वो कर्नाटका का नहीं होता है, वो होता है तमिलनाडु का उत्सव होता है, इसका ध्यान रख लेना है। और ऑप्शन ए जो है वो नाम केरला का भी होता है, ऑप्शन बी भी सही है, ऑप्शन डी भी सही है, बिहू भी होता है आसाम का, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम दो नंबर क्वेश्चन की ओर। दो नंबर क्वेश्चन भी वैसा ही पूछा है कि निम्न में से कौन सा गलत है आपको बताना है। तो एयरफोर्स डे जो होता है वो आठ अक्टूबर को होता है, नेवी डे जो होता है वो चार दिसंबर को होता है, पर आर्मी डे जो होता है वो तीस जनवरी को नहीं होता है, ये होता है पंद्रह जनवरी को, पर ये होगा राइट आंसर, ठीक है। ऑप्शन सी होगा इसका राइट आंसर, यानी कि ये गलत है, ठीक है। आर्मी डे जो होता है वो पंद्रह जनवरी को होता है, और जैसे कि फ्लैग डे जो है वो सात दिसंबर का ही होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम तीन नंबर क्वेश्चन की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who was the first lady governor of a state, भाई राज्य के पहला महिला राज्यपाल कौन थे आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी सरोजिनी नायडू होगा, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ लेता कि प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन था नेशनल कांग्रेस का, तो होता भाई एन्नी बेसेंट होता, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम चार नंबर क्वेश्चन की ओर। चार नंबर क्वेश्चन पूछा है कि निम्न में से किस राज्य में रेलवे स्टेशन नहीं है, आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो सिक्किम में जो है वो एक भी रेलवे स्टेशन नहीं है। आपको राइट आंसर जो होगा ऑप्शन ये होगा। सिक्किम जो होता है वो गैंगटॉक की राजधानी होता है, ठीक है। सिक्किम का राजधानी जो होगा वो गैंगटॉक होगा। तो अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछे कि हिमाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है, तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी जो होगा वो शिमला होगा और नागालैंड की राजधानी जो होता है वो कोहिमा होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं पाँच नंबर क्वेश्चन की ओर। पाँच नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि निम्न में से कौन सा एक राज्य नहीं है, ठीक है। निम्न में से चारों ऑप्शन में कौन सा एक राज्य नहीं है, तो मुंबई जो होगा ये एक राज्य नहीं है, ये एक शहर है जो कि कर्नाटका का राजधानी है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। और मुंबई में जो है वो गेटवे ऑफ इंडिया होता है, मुंबई में होता है, ठीक है। और इंडिया गेट जो होता है वो दिल्ली में होता है। तो बढ़ते हैं हम छः नंबर क्वेश्चन की ओर। छः नंबर क्वेश्चन पूछा है कि किसने बंदन वंदे मातरम की राष्ट्रीय गीत बनाया, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम जो है वो किसने बनाया, तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी जो बच्चे बोल रहे हैं उनका राइट आंसर होगा, यानी कि बंकिम चंद्र चटर्जी होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। और भाई राष्ट्रीय गीत यानी कि वंदे मातरम जो है वो आनंद मठ से लिया गया है और रविंद्रनाथ टैगोर जो है वो जनगण मन लिखा था, ठीक है, इसका भी ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हम सात नंबर क्वेश्चन की ओर। सात नंबर क्वेश्चन पूछा है कि गोल गुम्बज कहाँ पर स्थित है, तो गोल गुम्बज जो होगा वो कर्नाटका में स्थित होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम आठ नंबर क्वेश्चन की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन पूछा है कि where is Jim Corbett National Park located, Jim Corbett National Park कहाँ पर स्थित है, तो ये सभी को पता है उत्तराखंड में स्थित होगा, ठीक है। उत्तराखंड की राजधानी जो होता है वो देहरादून होता है, ठीक है। और यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश में जो होता है वो चंद्रपोवा चंद्रपोवा जो पार्क होगा वो सॉरी चंद्रपोवा सेंचुरी जो होता है वो यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश में होता है, ठीक है। और एमपी यानी कि कान्हा नेशनल पार्क जो होगा वो मध्य प्रदेश में होगा, ठीक है। और ये जो आप देख रहे हो स्क्रीनशॉट, ये मेरा पीडीएफ के है, कहाँ कौन सा सेंचुरी है आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना, ये मेरा पीडीएफ होगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा ये सब पढ़ने में, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नौ नंबर क्वेश्चन की और नौ नंबर क्वेश्चन पूछा है कि जय जवान जय किसान किसने कहा था, तो जय जवान जय किसान जो होगा ऑप्शन बी यानी कि श्री लाल बहादुर शास्त्री ने कहा था, ठीक है। और बाकी सारा किसने क्या कहा था एक जगह पे मैंने लिख के दिया है मेरे पीडीएफ के अंदर, जिन्होंने अभी तक डाउनलोड नहीं किया भाई डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर डाउनलोड कर लेना, या फिर मेरे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाना, ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगा तो वहां से जाकर ज्वाइन हो जाना, आपको मिल जाएगा। पंद्रह तारीख के बाद आपको सारा पीडीएफ मिल जाएगा। अगर आप अभी चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से जाकर डाउनलोड कर लेना अभी। बढ़ते हैं हम दस नंबर क्वेश्चन की ओर। दस नंबर क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि currency note in India are print by. देखो भारत की नोटों की छपाई किसके द्वारा किया जाता है आपको बताना है, तो भारत की नोटों की छपाई जो होगा वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है, आरबीआई के द्वारा भारत की नोटों की छपाई किया जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपका राजधानी से पक्का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। इन देखो क्वेश्चन ये पूछा है कि अरुणा अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है आपको बताना है। तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी जो होगा वो ईटानगर होगा, शिमला की राजधानी जो होगा वो मेघालय होगा, ठीक है। और मणिपुर का जो होता है वो इम्फाल होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम बारह नंबर क्वेश्चन की ओर। बारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि भूकंप मापने का यंत्र कौन सा है? तो भूकंप मापने का यंत्र जो होगा वो सिस्मोग्राफ होगा, ठीक है। और भूकंप मापने का स्केल जो होता है वो रिक्टर स्केल होता है, ठीक है। और मतलब एयर प्रेशर मापने मापा जाता है बाय बैरोमीटर से, और दूध की शुद्धिकरण मापा जाता है लैक्टोमीटर से, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who among the following Indian has receive Nobel prize in economics, निम्नलिखित में भारत में किसको नोबेल प्राइज मिला था इकोनॉमिक्स में, ठीक है। इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज जो मिला था वो अमर्त्य सेन को मिला था, उन्नीस सौ अट्ठानबे में मिला था, ठीक है, 1998 को मिला था अमर्त्य सेन को इकोनॉमिक्स के लिए, ठीक है। और 2019 में भी मिला था, मतलब अभिजीत बनर्जी को जो है वो इकोनॉमिक्स के वजह से 2019 को भी नोबेल प्राइज मिला था। तो बढ़ते हैं हम चौदह नंबर क्वेश्चन की ओर। चौदह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Panchsheel agreement is related with which country, भाई पंचशील एग्रीमेंट, पंचशील समझौता किस देश के बीच हुआ था? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो भारत और चीन के बीच हुआ था, उन्नीस मतलब उनतीस अप्रैल को हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। और भारत के चीन को जो रेखा है उसको कहता है भाई मैकमोहन लाइन कहता है, ठीक है। और भारत और पाकिस्तान के बीच जो है वो तीन है, रेड क्लिफ है, वाघा बॉर्डर है और एलओसी यानी कि लाइन ऑफ कंट्रोल है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who was the called Zinda Pir, Zinda Pir किसे कहा जाता है आपको बताना है। तो जिंदा पीर जो होगा वो औरंगजेब को कहा जाता है, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ लेता कि मुगल साम्राज्य का लास्ट सम्राट कौन था तो होगा भाई द्वितीय बहादुर शाह होगा, ठीक है। और फर्स्ट जो था वो आप सभी को पता है बाबर होगा। तो बढ़ते हैं हम सोलह नंबर क्वेश्चन की ओर, फर्स्ट जनरल साइंस की ओर। फर्स्ट जनरल साइंस को पूछा है the alloy of bell metal is mixture of, bell धातु किसका मिक्सचर है आपको बताना है। बेल धातु जो होगा वो भाई कॉपर और मतलब टीन से मिला के बनाया जाता है बेल मेटल, ठीक है। कॉपर और टीन को मिला के बनाया जाता है। उसमें कॉपर के परसेंट जो होता है वो 78% होता है और 22% जो होता है वो टीन होता है, ठीक है। और टीन का संकेत जो होता है वो एस एन होता है, इसका भी ध्यान रख लेना है। और ब्रास यानी कि पीतल जो होता है वो कॉपर और जिंक को मिला के बनाया जाता है। ये क्वेश्चन तेईस फरवरी के एग्जाम में आया था, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि देखो इसी लेवल का आपका एग्जाम पेपर होगा, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर इजी क्वेश्चन है, हार्ड क्वेश्चन है, भाई इसी लेवल का आएगा। आपको अगर इजी लगता है तो इसी लेवल का आएगा, अगर आपको हार्ड लगता है तो और मेहनत करो, इसी लेवल का ही आपका एग्जाम पेपर आएगा, ठीक है। ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर मैंने TELEGRAM GROUP में सेंड कर दिया है, जाके डाउनलोड कर लेना, आप देख सकते हो किस लेवल का आता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम सत्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। सत्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि the maximum number of electron in second orbit, of an atom is, एक परमाणु में द्वितीय कक्ष में कितना इलेक्ट्रॉन रह सकता है? तो इसका राइट आंसर जो होगा आठ होगा, ठीक है। और प्रथम कक्ष में जो होगा वो दो रह सकता है मैक्सिमम। तो बढ़ते हैं हम अठारह नंबर क्वेश्चन की ओर। अठारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि निकेल का संकेत क्या होता है? तो निकेल का संकेत जो होगा, सिंबल जो होगा वो एन आई होता है, ठीक है। ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन की ओर। उन्नीस नंबर भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि in an atom electron are equal to, एक परमाणु में इलेक्ट्रॉन बराबर होता है, किसके बराबर इलेक्ट्रॉन होता है? तो इलेक्ट्रॉन जो होता है वो प्रोटॉन के बराबर होता है, ठीक है। जितनी संख्या प्रोटॉन रहेगा उतनी संख्या ही इलेक्ट्रॉन रहेगा, ठीक है। और प्रोटॉन का चार्ज जो होता है वो पॉजिटिव होता है और मतलब न्यूट्रॉन का चार्ज जो होता है वो क्या होता है आप सभी को पता है भाई, कोई चार्ज नहीं होता है न्यूट्रॉन का, ठीक है, वो न्यूट्रल है। और इलेक्ट्रॉन का चार्ज जो है वो माइनस होता है, ठीक है। क्वेश्चन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बीस नंबर क्वेश्चन की ओर। बीस नंबर क्वेश्चन पूछा है the mass of electron is, electron का आपको पूछा है मास पूछा है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी होगा, nine point one into ten to the power minus eight gram होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। तो बढ़ते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन की ओर। इक्कीस नंबर क्वेश्चन पूछा है after digest protein into convert into, भाई देखो मतलब आफ्टर डाइजेस्ट प्रोटीन क्या होता है? तो प्रोटीन जो होता है वो एमिनो एसिड में बदल जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। जैसे कि मैंने वीडियो के शुरुआत में बोला आपका एग्जाम जो है 28 जून को होगा, तो आपका एग्जाम ना बहुत नज़दीक आ गया है, इसलिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। इसलिए मैं इतने दिन तक जितना क्लास लिया सबको मैं पीडीएफ के फॉर्म में पंद्रह तारीख के बाद आपका टेलीग्राम ग्रुप में मैं पोस्ट कर दूंगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप में जाके ज्वाइन हो जाना और ज़्यादा मेहनत करो, ज़्यादा पढ़ाई करो, ठीक है। पर मैथ का पीडीएफ जो होगा वो फ्री में नहीं मिलेगा भाई, क्योंकि देखो मैं खुद ही अठारह हज़ार रुपये दे के लगाया हूँ, वो पीडीएफ लिया हूँ आप लोगों के लिए। आप लोगों को भी फर्ज बनता है कि मेरे को ना दस हज़ार रुपये उठा के दो। तो सभी बच्चों को मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि यार तीस चालीस पचास रुपये जाके जिसके पास जितना है थोड़ा थोड़ा पेमेंट करो, ताकि आपको हिंदी इंग्लिश दोनों वर्जन में मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ से लगभग ना पंद्रह में से पंद्रह मैथ आ जाएगा, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं होगा। हमारे पास आ गया है एक सौ सत्तर पेज का बुक है मोटा सा, आपको वहाँ से कंप्लीट सारा मिल जाएगा मैथ का पीडीएफ। जिनको मैथ में वीक है उनको भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भाई मैथ का इक्वेशन भी किया होगा, ठीक है। ऑप्शन ए बी सी ऐसा आंसर नहीं रहेगा, आपका मैथ का इक्वेशन भी किया होगा, अच्छे से समझा भी दिया होगा, ठीक है। तो आप बेफिक्र जाके भाई तीस चालीस रुपये पेमेंट करो और ले लो। नीचे मेरा फ़ोन नंबर पे भाई फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम के थ्रू ही पेमेंट करना है और स्क्रीनशॉट भेज देना मेरे को व्हाट्सअप पे, इसी नंबर पे मेरा व्हाट्सअप है, इसी नंबर पे भेज देना और मैं आपको एक ग्रुप का लिंक सेंड करूंगा मेरे ग्रुप में, वहाँ ज्वाइन ग्रुप में जैसे ही आप वो लिंक पे क्लिक करोगे ना ज्वाइन ग्रुप करके आएगा, तो आप ग्रुप में ज्वाइन हो जाना हमारा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि भाई देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था, आपको बताना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा किया गया था, तो न्यूट्रॉन की खोज जो होगा वो चैडविक के द्वारा किया गया था। और ये मेरा स्क्रीनशॉट है जिसको मतलब कौन से किसने क्या खोज किया था, सारा चीज़ एक जगह पे है, आप जाके स्क्रीनशॉट ले लेना और अच्छे से पढ़ लेना। और पीडीएफ के तौर पे भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो बढ़ते हैं तेईस नंबर क्वेश्चन की ओर। तेईस नंबर क्वेश्चन पूछा है the number of negative charge in an atom is equal to, देखो एक परमाणु में नेगेटिव कितने किसके बराबर होता है, तो होगा इलेक्ट्रॉन के बराबर, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो होता है वो सिर्फ मतलब नेगेटिव होता है, प्रोटॉन जो होता है पॉजिटिव होता है, न्यूट्रॉन जो होता है वो न्यूट्रॉन होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम चौबीस नंबर क्वेश्चन की ओर। चौबीस नंबर क्वेश्चन पूछा है the quantity of blood in human body, मानव शरीर में रक्त का मात्रा कितने होता है आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो सात परसेंट होगा, ठीक है, ये ऑप्शन ये होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम पच्चीस नंबर क्वेश्चन की ओर। पच्चीस नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि atomic number of an electron is equal to the number of, भाई देखो एटॉमिक नंबर किसके समान है, तो एटॉमिक नंबर जो होगा वो परमाणु के मतलब सॉरी प्रोटॉन के समान है, ठीक है। जितने प्रोटॉन होता है उसी को एटॉमिक नंबर कहा जाता है, इसका ध्यान रख लेना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। और भाई एटॉम में जो है देखो एक परमाणु में जो है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहता है और बाहर जो है वो इलेक्ट्रॉन घूमता रहता है। तो बढ़ते हैं हम छब्बीस नंबर क्वेश्चन की ओर। छब्बीस नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि देखो देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि देखो ऐसा ही क्वेश्चन आपका आएगा अगर केमिस्ट्री से आता है, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछा है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड और मेटल यानी कि धातु से अगर प्रक्रिया होगा तो वहाँ क्या उत्पन्न होगा, तो इसका राइट आंसर जो होगा हाइड्रोजन उत्पन्न होगा, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड और मेटल यानी कि धातु से अगर आप उसको रिएक्शन करवाओगे तो उसका जो होगा वो हाइड्रोजन उत्पन्न होगा, ठीक है। तो और कार्बन मोनो कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो आग बुझाने के लिए उपयोग किया जाता है। तो बढ़ते हैं हम सत्ताईस नंबर क्वेश्चन की ओर। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि the atomic weight of water, भाई पानी का मतलब पानी का परमाणु भार कितना होगा, पानी का परमाणु भार जो होगा वो अठारह होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि which of the following gas is heaviest than air, निम्न में से कौन सा गैस हवा से भारी है आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं उनतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। उनतीस नंबर क्वेश्चन इजी सा क्वेश्चन पूछा है कि one horse power is equal to how much watts, one horse power कितने वाट के बराबर होता है आपको बताना है। तो एक हॉर्स पावर जो होता है वो 746 वाट के बराबर होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम तीस नंबर क्वेश्चन की ओर। तीस नंबर क्वेश्चन से पहले आप सभी बच्चों एक एक लाइक करते हुए चले जाना यार, प्लीज़ सभी बच्चों को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, जो भी बच्चे वीडियो छोड़ के जाओगे ना प्लीज़ एक एक लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। तो तीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि how many amino acid are found in protein, भाई प्रोटीन में कितने एमिनो एसिड होता है इसका बताना है। तो प्रोटीन में जो होगा वो बीस एमिनो एसिड होता है, ठीक है। और सभी बच्चों को मैं रिक्वेस्ट करूँगा जो बच्चे जा रहे हो एक एक लाइक जरूर कर देना। तो इसी के साथ हमारा आज का वीडियो खत्म होता है। अगर आप भी चाहते हो कि हर शाम जब भी हम लाइव क्लास चलाते हैं तो उस टाइम आपको फ़ोन में भी नोटिफिकेशन आए, तो जो सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा है लाल कलर का उसको प्रेस करने के बाद बाजू में जो बेल आइकन आएगा उसको ऑल पे कर देना, ताकि हर शाम आठ बजे जब भी हम Indian army studio चैनल पर लाइव क्लास लेंगे तो उसी टाइम आपको तुरंत नोटिफिकेशन चला जाएगा आपके फ़ोन में और लाइव क्लास का आप मज़ा ले सकोगे बिल्कुल फ्री में, ठीक है। और मैं सब बच्चों को एक रिक्वेस्ट करता हूँ हर वीडियो में प्लीज़ एक एक लाइक करते हुए सब बच्चे चले जाना, प्लीज़ एक एक लाइक ज़रूर कर देना।